साक्षात् अक्षर पुरुषोत्तमः सर्वेभ्यः परमां शांतिम् आनंदं सुखमर्पयेत्। तनोतु सकले विश्वे परमानंदमंगलम। स्वामिनारायण साक्षात् अक्षर पुरुषोत्तमः। परम श्रद्धेय श्री सतगुरु उदय सिंह जी महाराज, महाराज बाबा गुरिंदर सिंह जी बियास, मंचस्थ धर्माचार्यों जो अलग-अलग क्षेत्र में धर्म को प्रकाशित करते हैं, ऐसे मंच पर विराजमान महापुरुषों, साध संगत, आप सभी को BAPS संस्था हमारे गुरुदेव परम पूज्य महंत स्वामी जी महाराज की ओर से हार्दिक वंदन, नमस्ते, जय स्वामीनारायण, सत श्री अकाल जी। आज के इस अवसर पर परम पूज्य महंत स्वामी जी महाराज को श्री सदगुरु जी का हार्दिक हार्दिक निमंत्रण प्राप्त हुआ था और गुरु जी ने अपनी 90 वर्ष की आयु में वो बहुत ही कम भ्रमण करते हैं, इसीलिए उनके दिव्य संदेश को और आज के इस महान अवसर पर अपनी शुभेच्छाओं का एक पत्र लेकर हम उनके दास सेवक किंकर को यहाँ पर उपस्थित रहने का आदेश दिया है। गुरु जी के प्रति उनका खूब प्रगाढ़ स्नेह है। आज मैं परम पूज्य महंत स्वामी जी महाराज उनके शुभ वचनों को, जो विशेष करके आज के इस समारोह के लिए है, मैं यहाँ उसका पाठ करता हूँ।
प्रति विश्व नामधारी संगत के सभी कार्यवाहकों को मेरा सादर प्रणाम। आपने विश्व नामधारी संगत के तत्वाधान एवं श्री सतगुरु उदय सिंह जी की संरक्षता में श्री भैणी साहिब लुधियाना में प्रथम सर्वधर्म सम्मेलन का जो आयोजन किया है वह निश्चित रूप से एक अति प्रशंसनीय कार्य है। हमारे गुरुदेव पूज्य प्रमुख स्वामी जी महाराज कहते थे कि जब विभिन्न धर्मों एवं संप्रदायों के अग्रणियों आपस में मिलते हैं तब सभी के बीच आत्मीयता बढ़ती है। सूत्रधार की आत्मीयता के प्रभाव से उनके अनुयायियों के बीच भी ऐक्य बढ़ता है। अंततः विश्व शांति एवं जीव कल्याण का ये कार्य सुगम होता है और साथ में वसुधैव कुटुंबकम की हमारी संस्कृति का भी पोषण होता है। आपके निमंत्रण से हम उपकृत हैं, परंतु मेरी उम्र एवं स्वास्थ्य के कारण आपके समारोह में मेरी साक्षात उपस्थिति नहीं हो पाएगी, इस बात का खूब खेद भी है। तथापि मैं आपके लिए परमात्मा और गुरुदेव को प्रार्थना करता हूँ कि आपका समारोह बड़ी भव्यता और दिव्यता से संपन्न हो। सर्वधर्म सम्मेलन के आयोजन का आपका वैश्विक शांति का उद्देश्य सर्वथा संपन्न हो। यह सर्वधर्म सम्मेलन से विश्व कल्याण होगा। साधु केशव जीवन दास के जय श्री स्वामीनारायण। सर्वेत्र सुखिनः सन्तु, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। ओम शांति शांति शांति। परम पूज्य महंत स्वामी जी महाराज के ये शुभेच्छा पत्र को मैं आज के इस समारोह में उनके एक दिव्य संदेश को समर्पित करता हूँ। विश्व कल्याण, जन कल्याण और वैश्विक शांति का एक शुभ संदेश इस मंच पर से सतत निरंतर प्रवाहित होता रहता है।
सभी कोई शांति चाहता है, हर कोई शांति चाहता है। हिंसक पशु भी सिंह और बाघ जैसे अपने समुदाय में शांति चाहते हैं। मानव की दौड़ धन के पीछे है, स्वास्थ्य के पीछे है, कीर्ति और प्रसिद्धि के पीछे है, परंतु आखिरकार वो शांति ही चाहता है। कोई जंगबाज योद्धा हो तो वो अपनी जीत के बाद भी शांति ही चाहता है। अरे डकौते के समूह के अंदर भी आप चले जाओ तो वो भी अपने समुदाय में शांति ही चाहते हैं। एक दिव्य शांति ही विश्व का कल्याण कर सकेगी और वो दिव्य शांति हमें धर्म प्रदान करता है। मानव का आपसी प्रेम, परस्पर प्रेम, करुणा, सद्भाव, समरसता, सौहार्द और सहिष्णुता के भावों को उद्दीप्त एकमात्र धर्म ही कर सकता है जिसमें वो सामर्थ्य है। और यदि ये परिमाण, ये क्षमता जो धर्म है उसमें ना हो तो फिर उसको हम धर्म कह नहीं सकते। आज जो मैत्री, सौहार्द, एकता और प्रेम का वातावरण, अत्यंत आत्मीय वातावरण इस मंच पर जो बना हुआ है और सतत एक दिव्य भाव की, एक निर्दोष बुद्धि की प्रेरणा प्रवाहित होती है, तब एक विश्वास, एक आस्था बढ़ती है कि यदि इसी प्रकार के अवसरों बार-बार आयोजित होते रहे तो मानव मानवता से जुड़ेगा, मानव देवत्व से जुड़ेगा, मानव परमात्मा से जुड़ेगा। और जब वो आत्मा और परमात्मा से जुड़ेगा तभी तो वास्तव में मानव मानव से जुड़ेगा। और ये ऐक्य, ये संवादिता, ये सहिष्णुता, ये समरसता, ये सौहार्द और मैत्री के भाव है, वो बिना अध्यात्म हमें प्राप्त नहीं हो सकता। हमारे गुरुदेव प्रमुख स्वामी जी महाराज एक बात कहते थे जो उन्होंने यूनो में बताई थी। मिलेनियम विश्व शांति परिषद का आयोजन सन 2000 में यूनो में हुआ था और उस समय 156 देशों के 1800 धर्माचार्यों एकत्र हुए थे। उस अवसर पर परम पूज्य प्रमुख स्वामी जी महाराज ने बताया था कि धर्माचार्यों का परस्पर संवादिता का भाव, धर्माचार्यों का अपने अनुयायी के साथ संवादिता का भाव और धर्माचार्य का जिस सिद्धांत और मूल्य पर धर्म की रचना हुई है उस मूल्य और सिद्धांत के साथ संवादिता का भाव जो बनेगा तो ही विश्व में शांति बनेगी। इस विश्व में एक ही धर्म रहे ऐसा आग्रह छोड़कर सभी धर्म एकजुट बने ऐसा प्रयास करना चाहिए। सन 2000 में प्रमुख स्वामी जी महाराज अमेरिका में मायामी में थे और उस समय अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्र प्रमुख बिल क्लिंटन साहब प्रमुख स्वामी जी महाराज की मुलाकात के लिए पधारे थे। एक राष्ट्रीय महानुभाव, एक धार्मिक महानुभाव, ये दोनों का जब मिलन हुआ तो प्रमुख स्वामी जी महाराज को बिल क्लिंटन साहब ने बताया कि एक संदेश मुझे आप दीजिए जो विश्व शांति के लिए प्रेरणा देता हो। तब प्रमुख स्वामी जी महाराज ने कहा था कि शरीर में एक अंगुली में यदि जो पीड़ा है तो वो पीड़ा मात्र एक अंगुली की पीड़ा नहीं है, वो समूचे मानव शरीर की पीड़ा है। उसी प्रकार विश्व का कोई भी देश यदि दुखी है तो दुख मात्र एक देश का नहीं है, वो समूचे मानव जाति का दुख है। यदि इस भाव से सभी धार्मिक नेताओं, इसी भाव से सभी राजकीय नेताओं और इसी भाव से समूची मानव जाति एक दूसरों की पीड़ा को समझकर उनका वास्तविक हमदर्द बनकर एक दूसरों की सहाय करे तो मानवता निखर उठेगी और विश्व में शांति होगी। बहुत सुंदर बात उनको ये लगी और सन 2001 5 अप्रैल को गुजरात में अक्षरधाम के दर्शन के लिए बिल क्लिंटन साहब पधारे और प्रमुख स्वामी जी महाराज को पुनः मिले। तब उन्होंने कहा, वो अंगुली अभी भी मुझे याद है जो आपने बताई थी।
जीवन में मानवता का उत्कर्ष ही सर्वोच्च उत्कर्ष है और वो उत्कर्ष के लिए धर्म, अध्यात्म वो हमें वास्तव में चेतनवंत करते हैं। आज हमें अलग करता है मात्र हमारा अहंकार, जो परिजनों से अलग करता है, जो कुटुंब से अलग करता है, जो समाज से अलग करता है, जो राष्ट्र से अलग करता है, जो हमारी वैश्विक भावनाओं से हमें अलग करता है। और वो अहंकार यदि शांत हो तो ही विश्व का कल्याण होगा और विश्व में शांति होगी। और वो सामर्थ्य सदगुरु के वचन में है, वो सामर्थ्य शब्द में है, वो सामर्थ्य अध्यात्म में है, वो शास्त्र में है, वो ग्रंथों में है, वो महापुरुषों के वचन में है। यदि उसमें हम श्रद्धावान बने, उसमें हम आस्थावान बने, स्वधर्म में सुदृढ़ रहकर सभी धर्म का हम आदर करें और इस प्रकार मैत्री का भाव बनाए रखे, तो बहुत सुंदर कार्य जीव कल्याण का और विश्व शांति का निश्चित रूप से होता है। एक छोटा सा प्रसंग कहकर मेरी बात को मैं विराम दूं। हमारे एक संत ने प्रमुख स्वामी जी महाराज को एक पुस्तक दी और कहा, गुरुदेव आपके आशीर्वाद इसमें लिख दीजिए। प्रमुख स्वामी जी महाराज छह कक्षा तक पढ़े हैं और वो मात्र गुजराती भाषा ही जानते हैं। और वो संत ने थोड़ा प्रेमाग्रह किया कि स्वामी जी इस पुस्तक में आप अंग्रेजी में आशीर्वाद लिख दीजिए, क्योंकि वो संत इंग्लैंड से संत बने थे, अभी संस्कृत सीख रहे थे और वो फ्रेंच भाषा पढ़ रहे थे और वो फ्रेंच भाषा पढ़ने का पुस्तक था। प्रमुख स्वामी जी महाराज उनके सामने एक मृदु हास्य फैलाते हैं और स्वामी जी कहते हैं कि अंग्रेजी तो मैं नहीं जानता, परंतु आप स्पेलिंग बोलिए, मैं लिखता हूं। उन्होंने कहा, स्वामी जी आप मुझे इतना ही लिख दीजिए, I am blessing you. और वो स्पेलिंग बोलने लगे। उन्होंने लिखवाया आई, प्रमुख स्वामी जी महाराज ने लिखा, ए एम स्वामी जी ने लिखा, ब्लेसिंग you वो भी प्रमुख स्वामी जी ने लिखा। वो पुस्तक जब उनको वापस दी और अपने गुरुदेव के हस्ताक्षर को जब उन्होंने पढ़े अंग्रेजी में, वो बड़े प्रसन्न हो गए और कहने लगे, स्वामी जी आपने खूब स्वच्छ, अत्यंत स्वच्छ लिखा है। और बाद में कहने लगे, एक भूल की है।
प्रमुख स्वामी जी महाराज उनके सामने देखने लगे और कहने लगे, कौन सी भूल है? उन्होंने कहा, स्वामी जी आपने जो आई लिखा है वो छोटे वाला लिखा है, आई इज ऑलवेज कैपिटल, वो हमेशा कैपिटल होता है। तब प्रमुख स्वामी जी महाराज ने कहा कि व्याकरण की परिभाषा को मैं नहीं जानता, परंतु जीवन में आई जितना छोटा होगा उतनी शांति अधिक रहेगी। ये अहंकार जितना शांत हो, और धर्म में ही वो सामर्थ्य है, अध्यात्म में ही वो सामर्थ्य है, क्योंकि अध्यात्म हमें परमात्मा के साथ जोड़ता है और परमात्मा सबसे बड़ा महान है। और उस महान तत्व की अत्यंत महानता का जब हमें साक्षात्कार होता है तो उस समय अहंकार अपने आप समाप्त होता है। उनकी सत्ता का जब परिचय होता है, उस परम सत्ता से ऊपर दूसरी कोई वखरी सत्ता नहीं है, ऐसा जब हमें अनुभव होता है तभी अहंकार मिटता है। ये निर्माणी सरल चित्त महापुरुषों के दर्शन हमें मंच पर हो रहे हैं, उनके दर्शन भी हमारे अहंकार को शांत करता है और तभी मानव मानव से जुड़ता है और मानवता निखर उठती है। आज सर्वधर्म सम्मेलन का यही तो उद्देश्य है और इसी विषय के साथ आज ये सम्मेलन आज हमारे सामने खूब अद्भुत रूप से प्रस्तुत हो रहा है। हम प्रार्थना करते हैं अक्षरधाम परिवार की ओर से, BAPS संस्था की ओर से, हमारे गुरुदेव परम पूज्य महंत स्वामी जी महाराज जिनकी आज्ञा से हम यहाँ पर आए हैं, उनकी ओर से कि मानवता के साथ हम एक दूसरों का सहयोग करें, मात्र सहन ना करें, सहयोग करें और सहभागी बने और इस प्रकार से पूरे विश्व को एक बना सके। वसुधैव कुटुंबकम के इस वैदिक भाव को हमारे जीवन में आत्मसात कर सके। श्री स्वामी नारायण भगवान की जय। सत श्री अकाल। जय स्वामीनारायण। नमस्ते वंदन।
बहुत बहुत धन्यवाद पूज्य स्वामी ज्ञान मंगल दास जी।
ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਧੰਨਵਾਦ।